नमस्कार दोस्तों, welcome to BYJU'S Government Exam Prep. दोस्तों आज हम लोग डेली Current Affairs में चर्चा करेंगे 19 दिसंबर 2020 के समाचार पत्रों में से, जो कि आपकी आगामी परीक्षाएँ SSC, CHSL, intelligence bureau और भी सारे जैसे DPSI, Bihar SI, UPSI, state services, लगभग सभी परीक्षाओं के लिए यह मदद करेगी। तो आइए एक एक करके चर्चा करते हैं दोस्तों। राष्ट्रीय मामलों में आज पहली खबर है, India contribute 1 million US dollar to WADA to support clean sport. दोस्तों भारत ने विश्व स्तर पर, यानी वाडा, यहां पर एक ध्यान रखना कि वाडा का फुल फॉर्म भी कई बार आप लोगों की परीक्षाओं में आया है, वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी को अपने वैज्ञानिक अनुसंधान बजट की ओर से 1 मिलियन अमेरिकी डॉलर देने की राशि का वादा, ताकि विश्व स्तर पर क्लीन स्पोर्ट यानी स्वच्छ खेल का माहौल बन सके। यानी जैसे कि आप देख सकते हैं कि बहुत सारे खिलाड़ी डोप टेस्ट में फेल हो जाते हैं या किसी प्रकार की दवाओं का प्रयोग करते हैं, तो इस तरह से इन सब पर ध्यान रखते हुए भारत ने 1 मिलियन अमेरिकी डॉलर की राशि देने का वादा किया है। वाडा द्वारा नए एंटी डोपिंग परीक्षण और पहचान विधियों को विकसित करने और वाडा के स्वतंत्र जांच और खुफिया विभाग को और मजबूत करने के लिए इस राशि का उपयोग वाडा द्वारा किया जाएगा। यानी यह जो राशि हमने दी है, हमारे देश ने दी है, उसका इसी में प्रयोग किया जाएगा। यानी कि जैसे खिलाड़ियों की कैसे पहचान करें, यह कैसे नई तकनीक का विकास करके जैसे पता लगाया जा सके कि किस खिलाड़ी ने किस प्रकार की दवाओं का प्रयोग किया या ड्रग यूज किया है, तो यह सब इसमें से पता चल जाएगा। दोस्तों भारत द्वारा किया गया योगदान चीन, सऊदी अरब और मिस्र सहित अन्य विश्व सरकारों द्वारा दिए गए योगदानों में सबसे अधिक है। तो ये कह सकते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारत अपनी एक मजबूत पकड़ भी बना रहा है। यानी चीन, सोचिए, चीन जैसे देश, सऊदी अरब, ये सब बहुत महत्वपूर्ण देशों में से आते हैं, इनसे ज्यादा योगदान कंट्रीब्यूशन हमारे देश ने किया है दोस्तों। और सभी सदस्य राष्ट्रों के कुल योगदान का अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति द्वारा एक बराबर राशि से मिलान करके 10 मिलियन अमेरिकी डॉलर का कोष बनाया जाएगा। और दोस्तों यह योगदान भारत द्वारा वाडा के मुख्य बजट के लिए एक वार्षिक योगदान से ज्यादा और ऊपर है। और एक महत्वपूर्ण बिंदु इसमें और भी ये फैक्ट बहुत इस एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है कि पूछ लेगा कि यह इसका मुख्यालय कहाँ है, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, तो कनाडा के मॉन्ट्रियल शहर में इसका हेडक्वार्टर है। किसका दोस्तों? वाडा का, वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी का। और कनाडा देश कहाँ है? तो नॉर्थ अमेरिका के उत्तर में स्थित देश है। इसकी राजधानी ओटावा है, which is situated on the bank of Saint Lawrence river. अब बढ़ते हैं नेक्स्ट खबर की ओर। Nehru zoo gets ISO certification from UK.
यूके मतलब यूनाइटेड किंगडम दोस्तों, इसे संयुक्त राज्य या ब्रिटेन भी कहते हैं। तो ध्यान रखेंगे यूके मैं पहले भी बता चुका हूं, यानी ब्रिटेन के अंतर्गत आ जाता है स्कॉटलैंड, वेल्स और लंदन, और यूके के अंतर्गत उत्तरी आयरलैंड को भी इसमें जोड़ दिया जाता है, यानी इन सामूहिक को हम यूनाइटेड किंगडम के नाम से जानते हैं। तो हैदराबाद में नेहरू जूलॉजिकल पार्क, अब देखिए ये भी महत्वपूर्ण है, कहाँ है? हैदराबाद में। देश का ऐसा पहला चिड़ियाघर बन गया है जिसने प्रमाणन निकायों यानी यूके के द्वारा प्रत्यायन सेवाओं के आईएसओ nine double zero one two thousand fifteen गुणवत्ता प्रबंधन मानक प्रमाण प्राप्त कर लिया है। तो यानी यह महत्वपूर्ण हो गया आपकी परीक्षा के दृष्टिकोण से। फिर ध्यान रखेंगे कि एएससीबी द्वारा मान्यता प्राप्त agency H Y M international certification private limited ने हाल ही में चरणबद्ध तरीके से चिड़ियाघर का यह आकलन किया है, इसका असेसमेंट किया है दोस्तों। तो तेलंगाना के वन एवं पर्यावरण मंत्री ए चंद्रकरण रेड्डी को प्रमाण पत्र प्रस्तुत किया गया। प्रमाण पत्र में यह कहा गया है कि यह चिड़ियाघर के लिए बेहतर संरक्षण, नियोजित प्रजनन, सहयोगी अनुसंधान के माध्यम से डेक्कन की विशेष रूप से लुप्त प्राय प्रजातियों को संरक्षण के लिए दिया गया है। तो यानी वहां पर उस जू में इन्हें संरक्षित किया गया है दोस्तों। तो यह आप जैसे जू में घूमने जाते हैं तो आप विभिन्न प्रकार के जीव जंतुओं को देखते हैं, तो वहां पर इस तरह का वातावरण क्रिएट किया गया है। इसके मद्देनजर देखते हुए यूनाइटेड किंगडम यह मान्यता nine double zero one two thousand fifteen दी है। तो ये ध्यान रखेंगे, पूछ लेगा किस शहर में है यह, या जो यह पूछ लेगा नेहरू जूलॉजिकल पार्क कहाँ है, देश का पहला ऐसा चिड़ियाघर बन गया है जिसे यह मानक प्रमाण पत्र प्राप्त हुआ है। अब बढ़ते हैं indigenous howitzer A T A G S यानी advance force artillery system developed by defence research and development organisation. दोस्तों डीआरडीओ लगभग हर दूसरे दिन यह खबरों में आ ही जाता है। देख रहे हैं ये कितनी महत्वपूर्ण यह बंदूक है हमारी, यह कह सकते हैं यानी भारत ने रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन द्वारा विकसित स्वदेशी हॉवित्जर एटीएजीएस यानी उन्नत जाली तोपखाने प्रणाली का उड़ीसा के बालासोर में, दोस्तों ध्यान रखना यहाँ उड़ीसा में, यह उड़ीसा राज्य यहाँ पर है, पश्चिम बंगाल के दक्षिण में और ऊपर आंध्र प्रदेश के उत्तर में अवस्थित है। तो यहाँ पर बालासोर फायरिंग रेंज में परीक्षण किया गया और डीआरडीओ के ATAGS project director Shailendra Garde ने कहा कि यह दुनिया की सबसे अच्छी बंदूक है, अभी तक कोई दूसरा देश ऐसी प्रणाली विकसित करने में सक्षम नहीं है दोस्तों। और जैसा कि आप देख सकते हैं कि वर्तमान परिदृश्य में देखा जाए तो चीन और पाकिस्तान यानी इससे तनाव लगातार बराबर बना हुआ है। ऐसे में भारत अपनी रक्षा पंक्ति को मजबूत करते हुए इस बंदूक को तीन साल के भीतर डिजाइन किया गया है तथा, तथा परीक्षण के लिए रखा गया है। जल्द ही इस बंदूक को पी एस क्यू आर परीक्षणों के लिए अधीन किया जाएगा। तो दोस्तों, तोपखाने प्रणाली के वर्ग में भारत की सबसे बड़ी यह उपलब्धि होगी। सरकार स्वदेशी तकनीक के जरिए हथियारों को बनाने पर ज्यादा जोर दे रही है, जिससे कि हमारा देश आत्मनिर्भर बन सके। यानी दोस्तों, आपने देखा कि इस कोरोना नामक महामारी में यह आत्मनिर्भर शब्द लगभग हर रोज हम लोग चर्चा कर ही देते हैं। तो यानी आज, आज हमारा देश अब मतलब किसी देश पर आश्रित न रह कर कर खुद आत्मनिर्भर हर क्षेत्र में, चाहे ऊर्जा के क्षेत्र में हो, चाहे वह सुरक्षा के क्षेत्र में हो, चाहे खाद्यान्न के क्षेत्र में हो, हर क्षेत्र में, चाहे वह IT के क्षेत्र, हर क्षेत्र में आज हमारा देश कह सकते हैं कि आत्मनिर्भर की ओर बढ़ रहा है। तो चीन और पाकिस्तान की जवाब में यानी हमारे चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ कौन है? जनरल बिपिन रावत। ये भी ध्यान रखना फैक्ट है, नियुक्तियों में आ जाता है। तो भविष्य में होने वाली जंग को भारतीय स्वदेशी हथियारों से लड़ेगा और दुश्मनों को हराएगा, उन्होंने ऐसा कहा है दोस्तों। तो यहां पर भी दो तीन फैक्ट आपको मिले हैं। अब हम बात करेंगे अंतर्राष्ट्रीय मामलों में, आज चर्चा करेंगे। यहां पर चित्र देख रख सकते हैं, ये ब्रिटेन के प्रधानमंत्री हैं बोरिस जॉनसन, जो कि इस बार के गणतंत्र दिवस पर यानी 2021 के गणतंत्र दिवस पर मुख्य अतिथि भी हैं दोस्तों। इस तरह से भारत और ब्रिटेन के बीच संबंधों में प्रगाढ़ता और भी बढ़ गई है। तो यूनाइटेड किंगडम के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को यूके में इस बार का जो जी सेवन सम्मेलन है दोस्तों, कहां हो रहा है? यूके में। तो सम्मेलन 2021 में शामिल होने के लिए उन्हें इनवाइट किया है दोस्तों। अबाउट जी सेवन थोड़ा सा जान लीजिए। तो 1975 में फ्रांस में इसकी स्थापना हुई थी दोस्तों। America, Britain, France, Germany, Italy, Japan, Canada इसके सदस्य हैं दोस्तों। अब देखिए वर्तमान में सात है, पहले ये जी एट हुआ करता था। तो दोस्तों रूस इससे 2014 में रूस ने यूक्रेन पर अटैक कर दिया था, जिसकी वजह से इसको उसमें से निकाल दिया गया। अब ये जी सेवन बनकर रह गया है। यह देश सबसे बड़े स्वर्ण भंडार रखते हैं दोस्तों। यह भी पूछ लेता है कि निम्नलिखित में से कौन सा देश जी सेवन के अंतर्गत नहीं आता। तो ध्यान रखेंगे वर्तमान में कौन कौन है? America, Britain, France, Germany, Italy, Japan और कनाडा। और हर साल शिखर सम्मेलन की मेजबानी एक सदस्य इन्हीं सातों सदस्यों में से एक करता है, और जो ये होस्टिंग मतलब मेजबानी करता है उसकी इच्छा पर तीन अतिथि देशों को आमंत्रित किया जा सकता है। तो इसमें इस बार जो ब्रिटेन ने आमंत्रित किया है, भारत, ऑस्ट्रेलिया और दक्षिण कोरिया को किया है। यानी आप कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं ये सारे देश देखा जाए तो चीन, इसमें चीन को चारों ओर से भारत घेराबंदी कर रहा है। तो ऐसे में अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति में भी भारत अपने आप को तब आगे की पंक्ति में रखते हुए देख सकते हैं कि चीन को हर जगह मात दे रहा है। तो दोस्तों यह अंतर्राष्ट्रीय संबंध से संबंधित खबर थी। याद रखना कि जी सेवन की स्थापना 1975 में हुई थी। यह विकसित देशों का समूह है दोस्तों, यह ध्यान रखेंगे। और इस बार कहां हो रहा है? ब्रिटेन में हो रहा है। अब बढ़ते हैं China's big strategic victory in Sri Lanka. दोस्तों यह देख रहे हैं कि चाइना भी पीछे नहीं हो रहा है, यानी चाइना भी लगातार चाइना अमेरिका को लगातार कह सकते हैं कि मानसिक पीड़ा देते आ रहा है। और हिंद महासागर, यानी आज देखा जाए तो हिंद महासागर में यह नीचे श्रीलंका अगर देखा जाए तो यह श्रीलंका है। तो श्रीलंका में जैसे हम्बनटोटा पर इसने हम्बनटोटा, ध्यान रखना दोस्तों, हम्बनटोटा पर इसने अपना बेस बना रखा, किसने? चीन ने। तो इस तरह से चीन इस समय कह सकते हैं कि श्रीलंका को अपने हिसाब से घुमा रहा है और यह श्रीलंका भविष्य के लिए, श्रीलंका के लिए अच्छा नहीं है। लेकिन क्या किया जाए, चूंकि श्रीलंका ने इससे बहुत ज्यादा कर्ज ले लिया, ऐसे में चीन अब बार्गेनिंग करने लगा है। तो दोस्तों, अमेरिका के माइक पॉम्पियो विदेश मंत्री अक्टूबर में आए भी हुए थे, श्रीलंका के ऊपर समझौते को मनाने का प्रयास भी किए, लेकिन श्रीलंका इससे नहीं माना, कारण उधर चीन का दबाव था। तो ऐसे में हिंद महासागर में चीन की चाल को नाकाम करने की कोशिश में जो अमेरिका जुटा हुआ था, अमेरिका यहां पर फेल होता नजर दिखाई दे रहा है। हालांकि अभी अमेरिका का सबसे महत्वपूर्ण जो भारत देश है, भारत देश इसके साथ है, लेकिन वह भारत भी बहुत ही सूझबूझ के साथ, बहुत समझदारी के साथ, चूंकि हिंद महासागर में अगर किसी की सबसे अच्छी स्थिति है तो अपने भारत की स्थिति है। यानी कह सकते हैं कि स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से भारत, श्रीलंका, ये सब देश हिंद महासागर के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण माने जाते हैं। यानी जियोपॉलिटिक्स ऑफ इंडियन ओशियन, यानी हिंद महासागर की भू राजनीति की बात की जाए तो वहां पर हमारा देश काफी मजबूत स्थिति में है। यही कारण है कि विश्व के विकसित देश आज भारत की ओर आकर्षित हो रहे हैं, चूंकि हिंद महासागर में भारत तीन ओर से नजर रखता है। और दोस्तों, आज हिंद महासागर को रत्न गर्भा कहा जा रहा है, स्टोर हाउस ऑफ मिनरल कहा जा रहा है। यही कारण है कि विश्व के विकसित देश, ताकतवर देश इस हिंद महासागर की ओर आकर्षित हो रहे हैं। ऐसे में इन देशों के सहयोग से हिंद महासागर पर अपनी उपस्थिति को मजबूत करने का प्रयास कर रहे हैं प्यारे बच्चों। तो ऐसे में देखा जाए तो चीन का जो कह सकते हैं कि स्ट्रेटेजिक विक्ट्री हुई है, कूटनीतिक जीत हुई है, और अमेरिका इसमें कह सकते हैं कि विफल रहा है। और यह अमेरिका कह सकते हैं कि 480 मिलियन डॉलर के जो मिलेनियम डेवलपमेंट असिस्टेंस प्रोग्राम है उसका लाभ अब श्रीलंका नहीं उठा पाएगा, क्योंकि भारत श्रीलंका की उदासीनता को देखते हुए अमेरिका ने इसे मना कर दिया है कि यह लाभ नहीं देंगे। दोस्तों, इस तरह का लाभ 30 देशों को अमेरिका देता है। इस समझौते को मतलब महत्वपूर्ण यह है, अमेरिका यह कहता है कि यह गरीबी उन्मूलन के लिए है, जो विकासशील देश, अल्प विकसित देशों को यह सहायता देता है। हालांकि श्रीलंका ने कहा कि नहीं, इससे हमारी संप्रभुता को, आंतरिक सुरक्षा को चुनौती या खतरा होगा, यानी हम अपने निर्णय नहीं ले पाएंगे। हालांकि अभी भी कहां निर्णय ले पा रहा है, क्योंकि चीन एक तरह से देखा जाए तो उसकी संप्रभुता को चोट पहुंचा ही रहा है, लेकिन अभी श्रीलंका को इन बातों को समझ में नहीं आ रहा है। तो दोस्तों, इस तरह से अगर देखा जाए तो हमारा भारत ऐसी परिस्थिति में अभी इन देशों से वास्तविक कह सकते हैं एक उचित दूरी बना करके ही अपने आप को आगे बढ़ा रहा है।
ऐसे में अगर भारत से यह संबंध अच्छे रखता, हालांकि भारत और श्रीलंका के बीच संबंध अच्छे हैं, लेकिन चीन की वजह से, अब जैसे इसमें नेपाल भी मना कर रहा है, तो इस तरह से देख सकते हैं कि चीन जो है स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से हिंद महासागर में अपनी मज-, पकड़ को मजबूत बनाने का प्रयास कर रहा है। लेकिन अभी आप देख सकते हैं कि आज ही, कल ही क्वाड की बैठक हुई है फिर से, यानी एक दो महीने में लगातार बैठकें चल रही हैं। तो क्वाड में कौन-कौन है? अमेरिका है, ऑस्ट्रेलिया है, भारत है, जापान है। तो इस तरह से इंडो पैसिफिक यानी हिंद महासागर और प्रशांत महासागर दोनों में चीन को पटकनी देने के लिए यह देश निरंतर प्रयास कर रहे हैं दोस्तों। तो यह योजना कितने की है? इसके जरिए अमेरिका 13.5 बिलियन डॉलर की रकम खर्च करता है, यानी 30 देशों के लिए यह समझौता है। हालांकि रानिल सिंघे, विक्रम सिंघे की जो पिछली वाली सरकार थी उसमें उसने, उसने मिलियन चैलेंज सहयोग समझौते को स्वीकार किया था, लेकिन बाद में संसद ने इसे अनुमोदित नहीं किया था। और श्रीलंका में बड़ी संख्या में लोगों का मानना है कि यह समझौता देश की संप्रभुता और राष्ट्रीय सुरक्षा से समझौता होगा, इसलिए श्रीलंका ने इसमें उदासीनता दिखाई और ऐसे में फिर अमेरिका ने इस प्रोजेक्ट को वापस ले लिया। तो एक तरह से कह सकते हैं कि यहां पर चीन की कूटनीतिक जीत है, लेकिन हालांकि यह भारत के लिए भी अच्छा नहीं है, यानी इसका असर भारत पर भी पड़ेगा दोस्तों। अब बढ़ते हैं थोड़ा सा श्रीलंका के बारे में जान लीजिए कि श्रीलंका की कैपिटल, पहले हम लोग कोलंबो पढ़ते थे, अब श्री जयवर्धनेपुरा कोट्टे हो गया है। यहाँ की करेंसी देख रहे हैं ना, श्रीलंकन रूपी है, हमारे देश से ही मिलती जुलती है। यहाँ के प्रेसिडेंट हैं गोटाबाया राजपक्षे, ध्यान रखेंगे। तो यह हिंदी में दिया है। और ये देख रहे हैं ना श्रीलंका, रामेश्वरम हमारा है, मन्नार, और यहीं पर पाक जल संधि है, ध्यान रखना, पाक स्ट्रेट जो कि सेपरेट करती है इंडिया एंड श्रीलंका को। और श्रीलंका का देख रहे हैं ना, बट्टी कोला, ट्रेंकोमाली, मुलाई तीवू, ये सब बहुत महत्वपूर्ण शहर हैं, बहुत महत्वपूर्ण स्थान है कह सकते हैं। और यहीं पर देख रहे हैं ना, चीन ने यहाँ पर बेस बनाया है। यह याला वेस्ट नेशनल पार्क है, यहाँ की एडम्स पीक भी है, 2243 मीटर ऊंची है। और पिरादुत गाला यहाँ की सबसे highest peak of Sri Lanka is Piduruthalagala है, ध्यान रखना, या इसे माउंट पेड्रो भी कहते हैं, 2524 मीटर यह ऊंची है। और ये देख रहे हैं ना कोलंबो है दोस्तों, यहाँ पर ये अनुराधापुर है, बावुनिया है, ऊपर जाफना, यहाँ पर सब पूरा नक्शे लिट्टे उग्रवादी हुआ करते थे, अब लगभग सुसुप्तावस्था में चले गए हैं, याद रखेंगे। विलपट्टू नेशनल पार्क भी है ये, तो काफी अच्छा देश है। यहाँ पर ये गाले है, मतारा है, यहाँ पर क्रिकेट मैच भी होता है, कैंडी का मैदान सुना होगा आप लोगों ने, तो यह भी ध्यान रखेंगे। अब बढ़ते हैं हम लोग बैंकिंग एवं वित्त संबंधी समाचारों में। Canara Bank has launch a new facility F X for you, यानी सार्वजनिक क्षेत्र के ऋणदाता कैनरा बैंक ने अपने इंटरनेट बैंकिंग उपयोगकर्ताओं के लिए एक नई सुविधा एफ एक्स फॉर यू शुरू की है। ये ध्यान रखना, सीधे सीधे पूछ लेगा एफ एक्स फॉर यू किस बैंक ने शुरू की है, तो कैनरा बैंक ने, ताकि उन्हें अपने विदेशी मुद्रा लेन देन की सहजता से प्रबंधित करने और संभालने में मदद मिल सके। वर्तमान में सुविधा प्रेषण जो मॉड्यूल के लिए सक्रिय है, जबकि शेष मॉड्यूल जल्द ही सक्रिय हो जाएंगे। तो दोस्तों यहां पर बस यही एक महत्वपूर्ण रखना, यह क्या है, किस बैंक के द्वारा है। अगला है पुस्तकें और पुरस्कारों में आज हम पुरस्कारों की चर्चा ये देख सकते हैं। बहुत ही सरल व्यक्तित्व हैं, रतन टाटा का नाम सुना होगा, टाटा घराने से संबंध रखते हैं, टाटा के सीईओ हैं, टाटा समूह के चेयरमैन हैं। तो भारतीय उद्योग जगत के दिग्गज रतन टाटा फलस्तीन समेत क्षेत्र में स्थिरता और शांति स्थापित करने वाले नवाचारों को बढ़ावा देने के लिए इनको सम्मानित किया गया है। यानी टाटा समूह के चेयरमैन एमेरिट्स रतन टाटा को इस काम के लिए Indo Israel chamber of commerce ने global visionary of sustainable business and peace सम्मान से सम्मानित करने का दोस्तों निर्णय लिया है। और रतन टाटा को यह सम्मान दुबई में 21 दिसंबर को federation of Indo Israel chamber of commerce के इंटरनेशनल चैप्टर को लॉन्च करने के किए जाने के मौके पर दिया जाएगा। दोस्तों इस वर्चुअल समारोह में भारत, इजराइल, यूनाइटेड अरब अमीरात के वरिष्ठ अधिकारी भी शिरकत करेंगे। तो Indo Israel chamber of commerce के अध्यक्ष रवि वायरॉन ने कहा कि टाटा ने भारत इजराइल के संबंधों के लिए बहुत कुछ किया है। दोस्तों वह इस सम्मान के पूरे हकदार भी हैं। और ये भी बता दें कि 82 ईयर ओल्ड उद्योगपति और समाज सेवी रतन टाटा भारत के दो सर्वजन, सर्व, सर्वोच्च नागरिक सम्मानों यानी पद्म विभूषण, सोचिए सेकंड हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है, and third highest civilian award is Padma Bhushan, Bharat Ratna, Padma Vibhushan, Padma Bhushan, Padmashri, इन चार में से दो इनको यह दो से सम्मानित किए जा चुके हैं। दोस्तों अब बढ़ते हैं, कल हम लोगों ने सिर्फ पुरुषों की चर्चा की, पुरुष की चर्चा की थी, FIFA player of the year. यहां पर आप देख सकते हैं यह महिला यानी मैनचेस्टर सिटी की लूसी ब्रॉन्ज ने फीफा महिला खिलाड़ी 2020 का खिताब जीता है। दोस्तों लूसी ब्रॉन्ज फुटबॉल में सबसे बड़ा सम्मान हासिल करने वाली पहली डिफेंडर बन गई हैं। दोस्तों मैनचेस्टर सिटी की लूसी ब्रॉन्ज ने पूर्ववर्ती लियोन टीममेट वेंडी रेनार्ड और चैंपियंस लीग की अंतिम प्रतिद्वंदी पर्निले हार्डर को हराकर FIFA women's player of the year का अवार्ड जीता है। और लूसी ब्रॉन्ज सर्वश्रेष्ठ महिला खिलाड़ी चुनी गई हैं और फीफा पुरस्कारों में इंग्लैंड का यह पहला व्यक्तिगत पुरस्कार है। और साथ साथ ये देख रहे हैं ये कोच हैं या महिला कोच हैं, तो जर्गन क्लोप, इनका नाम याद रखिएगा, सर्वश्रेष्ठ कोच का पुरस्कार मिला है।
और दूसरे नीदरलैंड को 2019 में विश्व कप में जिताने वाली सरीना विएगमैन, ये दोनों नाम याद रखना, ये और ये, इनको सर्वश्रेष्ठ महिला कोच का पुरस्कार मिला है और यह अगले साल इंग्लैंड की, देखिए इनकी जर्सी पहनी हुई है, इंग्लैंड की कोच बनेंगी। अब बढ़ते हैं खेल समाचारों में। Simranjeet Kaur in Cologne boxing world cup. दोस्तों इस समय बॉक्सिंग वर्ल्ड कप चल रहा है। जर्मनी के कोलोन में मुक्केबाजी विश्व कप के फाइनल में यह जगह बना ली है सिमरनजीत कौर। दोस्तों विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप की यह ब्रॉन्ज मेडल विजेता है, यानी कांस्य पदक विजेता 60 किग्रा, ये भी ध्यान रखा करिए कितने किलोग्राम वर्ग में, तो यह 60 किग्रा वर्ग में यूक्रेन की मारियाना बेसनेट्स को हराकर जर्मनी के विश्व मुक्केबाजी के फाइनल में प्रवेश कर लिया है। तो एशियाई चैंपियनशिप की रजत पदक विजेता सिमरनजीत ने 4-1 से जीत के साथ खिताबी मुकाबले में प्रवेश किया और यह शनिवार को खेला जाएगा। दोस्तों इससे पहले विश्व चैंपियन की दो बार की पदक विजेता सोनिया लाठेर ने यूक्रेन की स्नेझाना खोलोदकोवा को 3-2 से हराकर सेमीफाइनल में जगह बनाई है और उनका सामना हम वतन मनीषा से होगा। मनीषा क्वार्टर फाइनल में जगह मिल गई थी बाई के माध्यम से। और दोस्तों एशियाई खेलों में कांस्य पदक विजेता सतीश कुमार 91 किग्रा में अपने अभियान की शुरुआत मालदोवा, इसकी राजधानी चिसिनाउ है, हाँ, के ज्वांटिन एलेक्सेल के खिलाफ 5-0 से जीत हासिल की है। तो इस तरह से सेमीफाइनल में जगह बनाकर एक और पदक पक्का किया है हमारे भारतीयों ने। मोहम्मद हुसामुद्दीन ने भी जर्मनी के उमर बाजवा को 5-0 से हराकर सेमीफाइनल में प्रवेश किया है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं इसी वर्ग में राष्ट्रमंडल खेलों के चैंपियन गौरव सोलंकी ने भी स्थानीय दावेदार मुरात यिल्दिरिम को 3-2 से हराया है। कविंदर सिंह बिष्ट ने फ्रांस के सैमुअल किस्तोहरी को शिकस्त दी है। तो इस तरह से एशियाई चैंपियनशिप के रजत पदक विजेता आशीष कुमार 75 किग्रा को नीदरलैंड के मैक्स वान डेर पास के खिलाफ क्वार्टर फाइनल में 1-3 से शिकस्त झेलनी पड़ी। तो इस तरह से एशियाई खेलों के चैंपियन और विश्व चैंपियनशिप के रजत पदक विजेता अमित पांघाल, इनका भी नाम याद रखिएगा, अभी कल ही खबर में आए थे, गुरुवार को फाइनल में जगह। यानी आप देख सकते हैं कि बहुत सारे पदक आने की संभावना है हमारे देश से। अब बढ़ते हैं दोस्तों महत्वपूर्ण दिवस में। दोस्तों आज हम चर्चा करेंगे 18 दिसंबर के दिवस माइनॉरिटी राइट्स डे। दोस्तों यह कब, यानी भारत में अल्पसंख्यक अधिकार दिवस उन्नीस सौ बयानबे से हर साल 18 दिसंबर को मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि राष्ट्रीय या जातीय, सांस्कृतिक, धार्मिक, भाषाई पहचान के अस्तित्व को अपने अपने क्षेत्रों में सुरक्षित रखें और उसे पहचान को बढ़ावा देने के लिए परिस्थितियों को बढ़ावा दें। दोस्तों हमारे देश में जैसे माइनॉरिटीज में आते हैं जो अल्पसंख्यक वर्ग का दर्जा किसको किसको मिला है? जैन, बौद्ध, पारसी, हाँ याद रखेंगे, मुस्लिम, क्रिश्चियन, इन सब को जो है यानी छह धर्मों को अल्पसंख्यक धर्म का दर्जा दिया गया है। अल्पसंख्यक के कारण के कारणों को मजबूत करने का 18 दिसंबर 1992 को संयुक्त राष्ट्र द्वारा इस दिवस की घोषणा की गई थी। अब बात करते हैं let us talk about some important fact में। दोस्तों आज हम इतिहास की इस सीरीज में बात करने वाले हैं राजा राम मोहन रॉय की। इन्हें आधुनिक भारत का जनक कहा जाता है दोस्तों, भारतीय पुनर्जागरण का अग्रदूत कहा जाता है। Raja Ram Mohan Roy is said to be the, कह सकते हैं, Indian renaissance and the father of modern India. इन्हें फादर ऑफ आधुनिक भारत का जनक कहा जाता है दोस्तों। इनके पिता का नाम रमाकांत, माता का नाम तारिणी देवी था। दोस्तों राजा राम मोहन राय का जन्म बंगाल में 1772 में एक ब्राह्मण परिवार में हुआ था। 15 वर्ष की आयु तक बंगाली, संस्कृत, अरबी, फारसी लगभग 8 भाषाओं का दोस्तों इन्हें ज्ञान था। और इनके जो है राजा राम मोहन राय मूर्ति पूजा, रूढ़िवादी हिंदू परंपराओं के यह विरुद्ध थे। वह सभी प्रकार की सामाजिक धर्मांधता और अंधविश्वास के खिलाफ थे। लेकिन उनके पिता रूढ़िवादी ब्राह्मण थे, हिंदू ब्राह्मण थे, इसलिए उनके पिता से इनकी बनती नहीं थी। दोस्तों 1809 से 1814 के बीच ईस्ट इंडिया कंपनी के लिए भी इन्होंने काम किया, लेकिन बाद में फिर उन्होंने नौकरी छोड़कर अपने को राष्ट्र के प्रति समर्पित कर दिया। राजा राम मोहन राय ने ब्राह्मणिकल मैगजीन, ये इंग्लिश में लिखी थी, ध्यान रखना, संवाद कौमुदी यह बंगला में है, संवाद कौमुदी, मिरातुल अखबार यह फारसी में है, बंगदूत यह बंगला में है, पत्रों का संपादन किया, जिसके माध्यम से रूढ़िवादी परंपराओं जो है, जो ऑर्थोडॉक्स लोग उनको जो है वापस लाना, इस तरह से मतलब कैसे हैं मूर्ति पूजा, इन सब के बारे में वह जागरूकता फैलाने लगे। सती प्रथा, बाल विवाह पर रोक, इस विधवा विवाह, इन सब पर वह चर्चा सोचिए आज से 200 साल पहले कर गए थे। और बंगदूत तो एक अनोखा पत्र था, इसमें बंगला, हिंदी और फारसी भाषा का प्रयोग एक साथ किया जाता था, हालांकि इसे बंगला में लिखा जाता है, तो ये ध्यान रखेंगे। और 1815 में आत्मीय सभा का गठन किया था। 1817 में 1817 में डेविड हेयर के सहयोग से कोलकाता में हिंदू कॉलेज की स्थापना की थी। और दोस्तों 1825 में वेदांत कॉलेज की स्थापना की थी। और 1828 में ब्रह्म समाज को राजा राम मोहन राय द्वारकानाथ टैगोर के सहायता से ब्रह्म समाज की स्थापना की थी। दोस्तों राजा राम मोहन राय जो कुरीतियां थी उस समय सती प्रथा, बाल विवाह के खिलाफ खुलकर संघर्ष किया। उन्होंने governor general Lord William Bentinck की मदद से 1817 रेगुलेशन के तहत 1829 में, जो उस समय विलियम बेंटिक हुआ करता था, ध्यान रखिएगा, गवर्नर जनरल, फिर 1833 से विलियम बेंटिक भारत का पहला गवर्नर जनरल कहलाया। पहले वाई जो है याद रखना बंगाल का गवर्नर जनरल कहलाता था, ब्रिटिश गवर्नर जनरल, फिर भारत का गवर्नर जनरल कहलाया जाने लगा। तो इस तरह से सती प्रथा का अंत अठारह में हुआ। किसकी सहायता से? विलियम बेंटिक की सहायता से, जिसमें राजा राम मोहन राय ने भी बहुत मदद की थी। और दोस्तों नवंबर 1830 में राजा राम मोहन राय ने ब्रिटेन की यात्रा की और ब्रिटेन की यात्रा में जो है ध्यान रखिएगा, और वहीं पर इनका निधन भी हो गया था वहां पर ब्रिस्टल नामक शहर में। ये भी कई बार यह आपकी परीक्षाओं में आया हुआ है। और 1830 से 33 तक वह ब्रिटेन में ही रहे। उस समय जो है अकबर शाह द्वितीय, अकबर शाह द्वितीय ने ही इवन इनको राजा की उपाधि दी थी। राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि किसने दिया था? अकबर शाह द्वितीय ने दिया था। ध्यान रखेंगे। तो ये काफी महत्वपूर्ण व्यक्तित्व रहे हैं, इनसे भी संबंधित आपके एग्जाम में लगभग हर वर्ष प्रश्न आ जाते हैं। कि मृत्यु की बात कह सकते हैं कि ब्रह्म समाज फिर अठारह सौ उनतालीस में तत्वबोधिनी सभा का गठन किया देवेंद्रनाथ टैगोर, फिर बाद में जो है देवेंद्रनाथ टैगोर इससे जुड़ गए, फिर केशव चंद्र सेन, ऐसे बढ़ता रहा सिलसिला। तो यह ध्यान रखेंगे राजा राम मोहन राय, फिर आगे और भी चर्चा हम करेंगे। अब बढ़ते हैं आप लोगों के सेक्शन में, जो कि लगातार आप लोग बहुत ही अच्छा उत्तर दे रहे हैं, इससे हमारा भी उत्साह और बढ़ता है और दिल करता है कि अच्छे से अच्छा प्रश्न आप लोगों को दें। तो आज प्रश्न के उत्तर देने वालों में हैं ज्ञान रंजन साहू, इशिका त्रिवेदी, शुभश्री साहू, प्रतीक गेंदोत्रा, विवेक सिंह, ओलेक स्विंग, शुभम रघुवंशी, स्वैपी सोनू, विश्वजीत कुशवाहा, अश्विन प्रभा, सूरज उपाध्याय, वंदना सैंधव, भक्त अपूर्व नीतीश, गोपाल कृष्ण बेहरा, अभिषेक अचवाले, सुदीक्षा सिलान, शुभम सेठ, मालदेव एमओआई, गुलशन कुमार, सुकन्या जेना, दीपिका चिकाने, दीपक कुमार, सरबर्था बनर्जी, रेहान खान, सोमेंदु। इतने लोगों ने आज उत्तर दिया है और बहुत, अब देखिए संख्या बढ़ती जा रही है उत्तर देने वालों की, और लोग भी कमेंट भी किए हैं, जिसमें मैंने बताया आप लोगों को, जैसे कि इसमें संजय नेगी हैं, प्रशांत हैं, सचिन हैं, विक्की ने भी उत्तर दिया है। तो इस तरह से इन लोगों ने कमेंट भी किया है। कोशिश करिए ज़्यादा से ज़्यादा लोग उत्तर देने की और सही उत्तर दीजिए। अब आते हैं आज के पहले क्वेश्चन में। The Nehru Zoological Park is the first zoo in India to get the ISO 9001 2015 quality management standard certificate from United Kingdom. तो the zoo is situated in which city? कहाँ है? बेंगलुरु में है, नागपुर में है, जयपुर में है कि हैदराबाद में है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, name the female player who has bagged the best FIFA women's player for 220, यानी 2020 की सर्वश्रेष्ठ फीफा महिला खिलाड़ी कौन बनी है? Ellen White, Jill Scott, Lucy Bronze या टोनी दुग्गन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस बैंक ने इंटरनेट बैंकिंग के माध्यम से विदेशी मुद्रा लेन देन को सक्षम करने के लिए एक सुविधा एफ एक्स फॉर यू शुरू की है? देखिए आ गया प्रश्न, H D F C bank, Canara bank, Punjab national bank या कोटक महिंद्रा बैंक। नेक्स्ट है, where is the headquarter of World Anti Doping Agency located? यानी कहां पर अवस्थित है विश्व डोपिंग रोधी agency? Montreal, Washington DC, Brussels या रोम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अल्पसंख्यक अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? 16, 17, 18 या 15 दिसंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिमरनजीत कौर का संबंध किस खेल से है? मुक्केबाजी, कुश्ती या क्रिकेट या शतरंज। नेक्स्ट है, सातवां Indo Israel Chamber of Commerce has decide to honour which of the following person with the Global Visionary of Sustainable Business and Peace Award? यानी Indo Israel Chamber of Commerce ने निम्न में से किस व्यक्तित्व को Global Visionary of Sustainable Business and Peace सम्मान से सम्मानित करने का निर्णय लिया है? मुकेश अंबानी, राहुल बजाज, रतन टाटा या अजीम प्रेमजी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा देश जी सेवन में नहीं है? अमेरिका, ब्रिटेन, रूस और कनाडा। श्रीलंका की राजधानी क्या है? माले, काबुल, श्री जयवर्धनेपुरा कोट्टे या थिम्पू। और लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, राजा राम मोहन राय की मृत्यु कहां हुई थी? ब्रुसेल्स, ब्रिस्टल, पेरिस या जिनेवा। इन्हीं में से उत्तर आप लोगों को देना है और बहुत ही अच्छा उत्तर दे रहे हैं। इसी तरह से लगातार उत्तर देते रहिए और आगामी परीक्षाओं को क्रैक करिए, यही हम आपसे आशा करते हैं दोस्तों। और दोस्तों आज का वीडियो अगर अच्छा लगे तो प्लीज लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you दोस्तों।